Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? आई होप खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, आज का टॉपिक थोड़ा सा अलग है और रिक्वेस्टेड टॉपिक है कि आपकी love marriage होगी या arrange marriage. तो डियर, यहाँ पर दो पाइल्स रखे हुए हैं, आपको जो भी पाइल पसंद आ रहा है आप उसे चूज कर सकते हैं। ये है पाइल नंबर वन, ये है पाइल नंबर टू। तो आप कोई सा भी पाइल चूज कर सकते हैं और हम देखेंगे कि क्या आपकी love marriage होगी या arrange marriage. डियर, ये आप लोगों ने पाइल चूज कर लिया होगा। तो जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज किया है देखते हैं, और पाइल नंबर टू को हम हटा देते हैं, एक तरफ करते हैं। पाइल नंबर वन के लिए क्या आया है? तो डियर, सबसे पहले तो यहाँ पर लवर्स का कार्ड है, ओके, और वाओ क्या बात है, सिक्स ऑफ वॉन्ड का कार्ड है। मैं बताऊंगी डियर कि क्या आपकी love marriage होगी या arrange marriage, तो वो हम क्लियर कर लेंगे। वैसे काफ़ी लोगों को समझ में आ गया होगा कि आपका क्या होने वाला है, आपकी लाइफ का जो डिसीजन है वो क्या होने वाला है, ठीक है। मैजिशियन, नेक्स्ट है seven of cups, seven of swords का कार्ड है डियर, और यहाँ पर है सिक्स ऑफ कप्स, और यहाँ पर है एस ऑफ पेंटिकल्स, ठीक है। कार्ड्स आपको दिख रहे होंगे। साइन की बात कर ली जाए तो फटाफट से साइन आप लोग देख लीजिए। यहाँ पर जो साइन निकले हैं ऑलमोस्ट हमारे पास में सारे साइन आए हैं। फिर भी मैं आपको बता देती हूँ कि यहाँ पर जेमिनाई जो है वो हैवी है डियर, और उसके बाद में यहाँ पर कर्क राशि जो है वो भी, वृश्चिक राशि, मीन राशि, वृषभ राशि, मकर राशि, कन्या राशि और मेष राशि, सिंह राशि, धनु राशि जो है, और तुला, कुंभ, मिथुन राशि, ये राशियां यहाँ पर दिख रही है। जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस है, एरीज, लियो, सेजिटेरियस है, Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer, Scorpio, Pisces. तो डियर राशियां आपने देख ही ली है। बात करी जाए कि क्या आपकी love marriage होगी या नहीं, तो डियर यहाँ पर मैं वो आपको सबसे लास्ट में बताऊंगी कि आपकी love marriage होगी या नहीं होगी। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आप जिससे भी प्यार करते हैं वो आपकी ज़िंदगी में बहुत सारी खुशियां लेके आने वाला है, है ना। लेकिन इतना आसान नहीं होगा आपको आपके पार्टनर को पा लेना, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा इश्यूज़ है आपकी लाइफ में, बहुत ज़्यादा चीटिंग है, धोखा है, ऐसी सिचुएशन बनी हुई है। आप जिससे प्यार करते हैं ना, आप कभी-कभी उस पर ट्रस्ट नहीं कर पाते हैं। आप जिससे प्यार करते हैं आपका खुद का ट्रस्ट इशू है, और कभी-कभी क्या होता है कि इस ट्रस्ट इशू के कारण आप दोनों लड़ लेते हैं, झगड़ लेते हैं आप दोनों के बीच में, और आपको ऐसा भी लगता है कि आपका पार्टनर जो है आपसे कुछ बातें छुपाता है, कुछ सीक्रेट रखता है। पर डियर, आप थोड़ी देर को नाराज़ होते हैं, फिर उसे मना लेते हैं, लेकिन वो पार्टनर जो है आपसे प्यार तो बहुत करता है, क्योंकि आपका और उसका जो रिश्ता है कहीं ना कहीं सोलमेट वाला कनेक्शन है। आपको भी उसके साथ में ऐसा फील होता है कि आप उनके सोल से कनेक्ट हैं। होता है ना डियर आप लोगों को ऐसा फील कि आपके पार्टनर के साथ में कि आपकी और उसकी सोल जो है आपसे कनेक्ट है। यहाँ पर ऐसा भी हो सकता है कि ये जो इंसान है बहुत ज़्यादा आपके दिल के करीब रहते हैं, आप उनके बिना रह नहीं पाते हैं, बार-बार आप उनको बात करने के लिए अपने से बोलते हैं। शायद हो सकता है कि आप उनसे बात करे बगैर रह नहीं पाते हैं, तो आपका दिल करता है बार-बार उनसे बात करें, बार-बार उनके करीब जाने का, तो ये चीज़ें हो सकती है। आपका बहुत अच्छा फ्रेंड है, है ना डियर? हो सकता है यहाँ पर कुछ लोगों के लिए उनका क्रश हो सकता है और कुछ लोगों के लिए उनका बहुत अच्छा फ्रेंड हो सकता है। आप दोनों ही बहुत गुड फ्रेंड रहे हैं। आगे के पास्ट लाइफ रिलेशन जो रहा है आप दोनों का, आप दोनों की अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी रही है, घूमना फिरना बहुत अच्छा रहा है, घर वालों को सब पता है, पर डियर शायद ये नहीं पता है कि आप उनको पसंद करते हैं या वो आपको पसंद करते हैं, ऐसा कुछ नहीं पता है आप लोगों के घर वालों को। बस ये मालूम है कि आपके वो अच्छे फ्रेंड्स हैं। तो डियर यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि आप दोनों का रिश्ता जो है एक ऐसे लवर्स जैसा है, लव बर्ड जैसा एक ऐसा रिश्ता है, बहुत प्यार है, बहुत लव है, बहुत केयर है, सच्चे प्यार करने वाले इंसान हो आप दोनों। तो यहाँ पर यही दिख रहा है कि आपका रिश्ता जो है कहीं ना कहीं अगर आप चाह रहे हैं कि आपकी मैरिज हो जाए और ये मैरिज होगी या नहीं होगी, तो डियर हंड्रेड परसेंट यहाँ पर ये दिख रहा है कि love marriage तो हंड्रेड परसेंट यहाँ पर मुझे दिख रही है। ये कार्ड ही बता रहा है, लव को प्रेजेंट कर रहा है ये कार्ड कि आप दोनों जो लवर्स हैं बहुत जल्द एक बंधन में बनने वाले हैं। और डियर काफ़ी लोगों के लिए तो बहुत आसानी से ये रिश्ता जुड़ सकता है। हो सकता है आप कहीं चीटिंग करके कोई मैरिज कर सकते हैं, क्योंकि मैरिज की एनर्जी आ रही है। तो मैं बोलूँगी कि यहाँ पर किसी तरह का धोखा, किसी तरह की चीटिंग करके, फाइट करके शादी की जाएगी, विक्ट्री हासिल करनी है भाई आपके पार्टनर को, आपको अपनी ज़िंदगी में लेके आना है। और डियर ये चीटिंग आप कर सकते हैं, हो सकता है आप अपने फैमिली वालों से ना बताएँ और शादी कर लें किसी तरह की, तो वो चीज़ यहाँ पर होने वाली है। और बाद में आप अपने परिवार वालों को बता सकते हैं। यहाँ पर किसी तरह की फ़ाइट होने वाली है जब आपके फैमिली वालों को ये बात पता चलेगी क्लियर तरीके से, तो यहाँ पर सिचुएशन जो है कुछ तो फाइट वाला हो सकता है। छुप छुप के तो आप शादी कर सकते हैं, पर डियर यहाँ पर आपको आपके घर वालों को बताना ही पड़ेगा। बहुत ज़्यादा माहौल ख़राब हो सकता है इस चीटिंग से, बहुत ज़्यादा धोखा उनको, धक्का उनको लग सकता है। और डियर यहाँ पर ये दिख रहा है कि जिस भी तरह की हो सकता है कुछ लोगों के लिए अदर कास्ट हो, कुछ लोगों के लिए इंटर कास्ट हो सकती है। तो डियर मैं बता दूं कि थोड़ा सा आपके फैमिली वाले जो हैं वो आपकी इस हरकत से नाराज़ हो सकते हैं। और यहाँ पर कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि फैमिली love with arrange करेगी। ओके डियर, तो यहाँ पर फैमिली का बड़ा सपोर्ट दिख रहा है आप लोगों के इसमें। कुछ लोगों के लिए मैं ये बोलूँगी कि मानेंगे, पर डियर कहते हैं ना कि नाटक करने की आदत होती है, तो वो सिचुएशन यहाँ पर दिख रही है। और इस बीच में कुछ लोगों के पार्टनर के लिए कहीं और जो ऑप्शन चल रहा है, कुछ और बातें चल रही है, कहीं और रिश्ता वगैरह चल रहा है, तो वहाँ से भी कुछ ऑफ़र आ सकता है। तो आपके घर वाले जो हैं उस ऑफ़र को देखें कि आपके ऑफ़र को समझें, तो यहाँ पर न्याय होगा, ठीक है। आपके साथ में जजमेंट होने वाला है। अगर आप किसी तरह के केस में फंसे हैं, कहीं उलझे हुए हैं, किसी और के लाइफ में फंसे हुए हैं, तो आपको वहाँ से छुटकारा मिलेगा और डियर आप लोगों की love marriage हो सकती है। तो यहाँ पर ये क्लियर है कि आप लोगों की love marriage हो सकती है या नहीं। तो यहाँ पर कार्ड यही बता रहे हैं कि love marriage के हंड्रेड परसेंट चांस है, ओके। और ये ऑफ़र जो है आपकी तरफ लेके आ सकते हैं, आपके पार्टनर जो है आपके घर वालों से बात कर सकते हैं, रिश्ता पक्का कर सकते हैं, किसी तरह की कोई बात आप लोगों के बीच में हो सकती है लेकर, रिश्ते को लेकर। तो थोड़ा सा मनमुटाव भी हो सकता है, थोड़ा सा फाइट वाली सिचुएशन भी हो सकती है। और डियर कोई तो या तो आपका पार्टनर कुछ छुपा सकता है, बताने में थोड़ा डर लग रहा है, पर डियर इनका इंट्यूशन इन्हें गाइड करेगा कि नहीं मुझे डिसीजन लेना ही पड़ेगा। जो जो आप लोगों ने मैनिफेस्ट किया था वो सारी चीज़ें होती हुई दिख रही है। एक ऑफ़र आपकी ज़िंदगी में आने वाला है। दो बहुत टाइम से जो लोग प्यार कर रहे थे वो एक होने वाले हैं, तो वो चीज़ यहाँ पर दिख रही है। भले कोई धोखा दे रहा हो, भले कोई चीटिंग कर रहा हो, आप लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप तो सिर्फ और सिर्फ एक दूसरे को पाना चाहते हैं, एक दूसरे की ज़िंदगी में शामिल होना चाहते हैं, वो चीज़ यहाँ पर दिख रही है। तो डियर चलिए आप लोगों के लिए कुछ मैसेज निकालते हैं कि आपके पार्टनर अगर आपसे love marriage करना चाह रहे हैं तो यहाँ पर मैं बता दूं कि हाँ हंड्रेड परसेंट यहाँ पर कुछ लोगों की love marriage होगी, love with arrange भी होगा। Okay dear, love with arrange की भी एनर्जी है। आपके पार्टनर जो है विक्ट्री हासिल करना चाहते हैं। चलिए कुछ मैसेज निकालते हैं थोड़े से। चलिए इतने सारे मैसेजें देख लेते हैं क्या मैसेज यहाँ पर निकलता है। तो डियर यहाँ क्या मैसेज निकलता है, प्लीज़ यूनिवर्स बताएं क्या मैसेज निकलता है। ओके डियर चलिए ठीक है, तो इतने ही मैसेज लिए हैं। सबसे पहले तो डेटिंग की बात आ रही है, तो ये पार्टनर जो है कहीं ना कहीं आपको डेट पर ले जा सकते हैं, कहीं ना कहीं आप को बता सकते हैं कि हाँ मेरे घर वाले मान गए हैं, मेरे घर वालों से मैंने रिश्ते की बात पक्की कर ली है, अब तुम भी अपने घर वालों को मना लो और ये ऑफ़र अपने घर वालों को दे दो कि हम आ रहे हैं या हम लोग रिश्ते के लिए राज़ी हो गए घर वाले। तो अनहैप्पी विथ you, तो आपके पार्टनर आपके बिना बिल्कुल भी खुश नहीं है। अगर आप उनके लिए एक स्टेप नहीं ले रहे हैं तो उन्हें बहुत बुरा लग रहा है। वो चाहते हैं कि आप उनके लिए स्टेप लें, आप अपने घर वालों को मना लें। जब वो अपने घर वालों को मना सकते हैं तो आपको भी मनाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपके पार्टनर आपको अपना सोलमेट मानते हैं, उनको आपके बिना ज़िंदगी अधूरी लगती है, इसीलिए वो पार्टनर जो है आपको ऑफ़र करना चाहते हैं। आप देख पा रहे हैं कि कार्ड बता रहा है कि वो आपको ऑफ़र करना चाहते हैं, एक ऐसा ऑफ़र जिसके थ्रू आप उनकी ज़िंदगी में शामिल हो जाएं। उनका सपना है, उनके ड्रीम्स हैं कि वो आपको अपनी ज़िंदगी में शामिल कर ले। कुछ ऐसे ड्रीम्स हैं उनके, कुछ ऐसे सपने हैं जो उन्होंने आपके साथ देखे थे, तो वो सपने पूरा करना चाहते हैं आपके पार्टनर। उनको बिलीव है यूनिवर्स पर, उनको बिलीव है डिवाइन पर, और उनको बिलीव है अपने परिवार पर कि मेरे प्यार को सब लोग एक्सेप्ट कर लेंगे। और डियर यहाँ पर किया भी जा रहा है, ठीक है, थोड़ा सा मनमुटाव हो सकता है पर डियर एक्सेप्ट तो किया जा रहा है। एक्शन लेंगे आपके पार्टनर, बहुत जल्द एक्शन ले चुके हैं या लेने वाले हैं। चेंज, एक ऐसा चेंज, एक ऐसा बदलाव आपकी ज़िंदगी में आएगा जहां पर आप एक नए सिरे से ज़िंदगी शुरू करने वाले हैं। तो ये बहुत गुड न्यूज़ है आपके लिए कि आपकी love marriage तो हंड्रेड परसेंट होने वाली है। और डियर आपका पार्टनर जो है वो आपके को लेकर बहुत ज़्यादा प्यार, बहुत ज़्यादा लव, हमेशा जजमेंट करने वाली एनर्जी उसके दिल में रहने वाली है। और जैसा जैसा आप मैनिफेस्ट करेंगे वैसा वैसा आपको आपकी ज़िंदगी में मिलेगा, ठीक है। ऑफर तो यूनिवर्स की तरफ से आएगा, डिवाइन की तरफ से आएगा। आपका गुड फ्रेंड होने के साथ साथ ये आपका बहुत ध्यान रखेगा, ये इंसान आपके हर एक विश को पूरा करेगा, आपके बहुत केयर करेगा, आपको बहुत लव देगा। हालांकि कमी किसी के पास नहीं है, आपके लाइफ में भी कोई कमी नहीं है किसी ऑप्शन की और ना ही इनकी लाइफ में। दोनों के पास में बहुत कुछ है और बहुत सारे लोग हैं जो आपकी लाइफ में इन्वॉल्व होना चाहते हैं। पर डियर आप दोनों अपने आप से इतना प्यार करते हो, एक दूसरे से इतना प्यार करते हो कि आप एक दूसरे को छोड़ने को बिल्कुल भी तैयार नहीं हो। तो यहाँ पर हंड्रेड परसेंट दिख रहा है कि आप दोनों ही अपने इंट्यूशन की सुनने वाले हैं, दोनों ही एक दूसरे से बहुत लव करते हैं, बहुत प्यार है, बहुत ही ज़्यादा लविंग एनर्जी है। ओके डियर, तो ये है पाइल नंबर वन की reading. Hello pile number two, जिन्होंने पाइल नंबर टू का कार्ड चूज किया है, चलिए देखते हैं कि क्या है। चलिए कार्ड्स निकालते हैं। ओ माय गॉड, हेरोफेंट का कार्ड है। तो डियर यहाँ पर तो सब कुछ आपको समझ में आ गया होगा। ओ माय गॉड, डेविल है, डेविल है। तो डियर यहाँ पर बात करी जाए कि किस तरह से होगी आपकी love marriage होगी arrange marriage, तो डियर यहाँ पर तो मुझे love marriage के तो पूरे खिलाफ हैं आपके घर वाले, बिल्कुल। जो लोग ये पाइल नंबर टू चूज़ किए हैं, बहुत ही मुश्किल है आपके लिए love marriage का साधन। तो ये मैं पहले ही बता दूं, अगर आपके घर में ये ऐसा होता भी नहीं होगा, ऐसा कोई कि बाहर के कहीं से कोई ले आए कोई, तो हो सकता है ना कई लोगों में होता है कि घर ही घर से लेना पसंद करते हैं, अपने ही कुटुंब से लेना पसंद करते हैं, उस तरह का कुछ हो सकता है, लेकिन बाहर वाला नहीं चलेगा। वो सिचुएशन यहाँ पर मुझे कुछ लोगों के लिए दिख रही है। फैमिली बहुत ज़्यादा क्या कहना चाहिए, रूढ़िवादी है और समाज, दुनिया और इनके लिए बहुत ज़्यादा वैसी दिख रही है। समाज का इनको बहुत डर है, फैमिली वालों को, दुनिया की दुनियादारी का इनको बहुत डर है और वो चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है।
देखिए यहाँ पर कार्ड क्या बता रहे हैं, आप कार्ड देख लीजिए, सामने है, आपको अंदाजा हो जाएगा। और साइन में आपको बता देती हूँ तो डियर लियो और कैप्रिकॉन जो है बहुत ज़्यादा हैवी दिख रहा है। और यहाँ पर ये दिख रहा है कि आपके घर वालों की एनर्जी की बात करी जाए तो कभी तो बहुत ही पॉजिटिव हो जाते हैं, कभी तो बहुत ही नेगेटिव सोचते हैं। इस तरह के दो दो चीज़ों में चलने वाले लोग बाग हैं आपकी फैमिली वाले। और डियर साइन देख लीजिए आप, तो साइन की बात करी जाए तो वृषभ कन्या मकर राशि है, मेष सिंह धनु राशि है, जेमिनाई लिब्रा एक्वेरियस है, तो मिथुन तुला कुंभ राशि है, एरीज लियो सेजिटेरियस है, टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन है, कैंसर स्कॉर्पियो पाइसिस है, ठीक है। तो नहीं, कैंसर स्कॉर्पियो पाइसिस नहीं है, ठीक है, तो ये साइन नहीं है यहाँ पर। और डियर बात करी जाए कि क्या है, तो मुझे ये दिख रहा है कि आपके घर वाले जो हैं love marriage के बिल्कुल खिलाफ है। जिन लोगों ने पाइल नंबर टू चूज किया है, आपके परिवार वाले बहुत ज़्यादा ऐसे हैं क्योंकि आपके यहाँ ये सब नहीं चलता है। और अगर कभी किसी का बात निकल जाए तो गॉसिप होने लगता है, बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट करने वाली एनर्जियाँ आपके घर में शामिल है। एक दूसरे को इतना ज़्यादा भड़काना, इतना ज़्यादा मैनिपुलेट करना, इन्फ्लुएंस करना दूसरे की लाइफ में, वो बहुत सारे लोग हैं। बड़ा परिवार होगा, छोटा मोटा नहीं होगा, यानी कि ज़रा सी बात निकली कि वो पूरी फैमिली में फैलनी है तो वही बात है। तो डियर यहाँ पर मैं सबसे पहले आप लोगों को ये बता दूँ कि love marriage का तो आपके यहाँ नामो निशान नहीं है। अगर ऐसी बात निकल आती है, अगर कभी किसी को ऐसा पता चल जाता है तो आपके यहाँ ये होता होगा या इस तरह का होता होगा कि फटाफट चट मंगनी पट बिया किसी और के साथ में कर दिया जाता होगा। अगर गलती से घर वालों को ये पता चल गया कि आपका लफड़ा कहीं किसी और के साथ में है या नहीं है, तो यहाँ पर आप बहुत डरते हैं अपने घर वालों से बताने से। यहाँ पर किसी फादर की एनर्जी बहुत स्ट्रांग आ रही है, किसी मदर की एनर्जी भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है कि वो मैनिपुलेट करने में पीछे एक कदम भी नहीं है, या कोई लेडी ऐसी है जो अगर इस तरह की बातें घर में कभी निकल आए तो वो भड़काने में एक नंबर हो सकते हैं। और डियर कोई फादर एनर्जी ऐसी है कि पत्थर की लकीर उन्होंने कह दिया कि भाई यहाँ होनी है तो होनी ही है और आप लोगों को सबको एक्सेप्ट करना पड़ता है। तो ये चीज़ यहाँ पर दिख रही है। अगर गलती से किसी को पता चल गया, किसी के कम्युनिकेशन के द्वारा, किसी बात के द्वारा, किसी से बातों के द्वारा अगर इन लोगों को, घर वालों को कभी पता चल जाए तो ये घर वाले किसी भी तरह का रिस्क लेने से पीछे नहीं हटते हैं और ऐसा रिस्क ले लेते हैं जिसका आगे का ना कुछ पता हो ना पीछे का। तो यहाँ पर आपके फैमिली वाले बहुत ज़्यादा अलग दिख रहे हैं, नेगेटिव एनर्जी इनके अंदर बहुत है।
और डियर एक तरह से कहा जाए तो इनके पास में नेगेटिव चीज़ों का भी बहुत ज़्यादा, आपको अच्छे से पता है मैं किस नेगेटिव बातों का यहाँ पर बात कर रही हूँ, क्योंकि आप अच्छे से जानते हैं कि आपके घर वाले कहाँ जाते हैं, कहाँ नहीं जाते हैं, किस नेगेटिविटी के पास जाते हैं जब भी कोई प्रॉब्लम होती है तो यहाँ पर उस नेगेटिविटी का बहुत यूज़ किया जाता है, बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है और वही चीज़ आपके ऊपर पैतरे अपनाए जाते हैं। जब आप अगर ज़रा भटक जाते हैं या आप कहीं चले जाते हैं तो वो नेगेटिविटी आपके ऊपर भी पैतरे यूज़ किया जाता है और आपको पता भी नहीं चल पाता है कि आपके पार्टनर से आपका ब्रेकअप हो गया है या आपकी ज़िंदगी बर्बाद हो गई है। क्यों? क्योंकि आपके घर वाले जो हैं इस तरह के रूढ़िवादी हैं, ठीक है। बहुत यानी दिखावा पहनावा ऐसा नहीं है तो क्या हुआ, लेकिन सोच जो है उनकी इसी तरह की है, ठीक है। अगर वो मॉडल तरीके से रह रहे हैं, अच्छे घर में भी रह रहे हैं, तो उसका मतलब ये नहीं है कि उनकी सोच बदल गई है कि हम कहीं की भी ले आएंगे, किसी भी कास्ट की उठा लाएंगे, किसी भी धर्म के हम बहू को एक्सेप्ट कर लेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। वो अपने समाज को अपने हिसाब से, अपने घर परिवार के हिसाब से, सबकी रजामंदी से ही शादी करते हैं। अलग से love marriage के लिए एक्सेप्ट तो बिल्कुल नहीं करने वाले यहाँ पर लोग बाग। और डियर पैसे को लेके बहुत ज़्यादा आपके यहाँ रिवाज चलता है। हो सकता है कि रुपए पैसे को लेकर डिमांड बहुत चलती है। हो सकता है कि कुछ लोग यहाँ पर आउटसाइड के ऐसे हैं कि जहाँ पर फाइनेंस मिलता बहुत होगा शादी वगैरह में, तो यहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें भी लग रही है कि शादी को लेकर रुपए पैसे का बहुत डिमांड रहता है कुछ लोगों के इसमें, इसलिए बाहर के कल्चर से शादी नहीं की जाती है, बाहर के लोगों से रिश्ते नहीं जोड़े जाते हैं। और स्ट्रेंथ और पावर की बहुत ज़्यादा हिम्मत पड़ती है। अगर आपको कोई नॉर्मल बात भी करनी है अपने घर में तो यहाँ पर आप बहुत फंसा हुआ फील कर रहे हैं। अगर आप किसी से love marriage करना चाहते हैं तो आप अभी अपने घर वालों से बात करने में सक्षम नहीं हैं। आपके अंदर इतनी स्ट्रेंथ, इतनी पावर नहीं है कि आप उनसे कम्युनिकेशन कर सके। आप रिस्क नहीं लेना चाहते क्योंकि ये फैमिली वाले जो हैं बहुत ख़तरनाक हैं, आपको डर लगता है अपनी फैमिली से। और डियर आप चाहते तो हो कि आपकी love marriage हो जाए। यहाँ पर जिन लोगों ने पाइल नंबर टू चूज़ किया है, आपने यही सोच के किया था कि आपकी love marriage हो जाए, पर डियर यहाँ पर तो ये दिख रहा है कि आप चाहते हो कि आपकी love marriage हो जाए, पर डियर यहाँ पर ये घर वाले जो हैं बड़ी मुश्किलों का सामना करके ही आपका कुछ हो सकता है, क्योंकि ये तो बांध डालेंगे आपको। आप देख लीजिए एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, पूरी तरह से आपकी आंख पे पट्टी बांध दी जाएगी, पूरी तरह से आपको रस्सियों में बांध दिया जाएगा, किसी तरह के बंधन में जकड़ा जाएगा और आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। आप सिर्फ नेगेटिव सोच पाएंगे, पॉजिटिव सोच पाएंगे, पेनफुल सिचुएशन का आप सामना कर सकते हैं। ये सिचुएशन आपकी लाइफ में हो सकती है। तो यहाँ पर love marriage होगी, arrange marriage, तो डियर हंड्रेड परसेंट arrange marriage का कार्ड निकला है और love marriage के तो खिलाफ है वो, बाकी का डिसीजन आपके हाथों पर है, क्योंकि आप अगर इनसे एक्सेप्ट करने की सोच रहे हैं तो यहाँ पर तो ये कुछ भी नहीं होने वाला है। ओके, चलिए हम कुछ मैसेज निकालते हैं और मैसेज के थ्रू जानने की कोशिश करते हैं कि क्या मैसेजेस आते हैं। ओके डियर, और एक कार्ड और ले लेते हैं, देख लेते हैं। चलिए दो कार्ड आ गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहला कार्ड ही बता रहा है कास्ट इशू। तो कास्ट इशू बहुत बड़ा इशू है डियर आप लोगों के रिश्ते के बीच में। दूसरा है रेडी, तो यहाँ पर रेडी नहीं है आपके पार्टनर डियर, लॉयल हैं, लॉयल्टी है उनके अंदर, पर डियर बोलने की हिम्मत नहीं है, परिवार के खिलाफ जाने की हिम्मत नहीं है, है ना। एहसास है, प्यार का एहसास है, आपसे प्यार करते हैं, सब चीज़ें हैं, पर डियर क्या करे, हालात के आगे मजबूर है, मैनिफेस्टेशन करते रहते हैं, बस कुछ करिश्मा हो जाए, हे ऊपर वाले कुछ ऐसा कर दे कि बस मेरा पार्टनर मेरी ज़िंदगी में आ जाए, मुझे कुछ हाथ पैर भी ना हिलाने पड़े, सब लोग मान जाएं, ऐसा कुछ हो जाए, मतलब रोना गिड़गिड़ाना सब कुछ है, पर डियर प्यार भी है, पर क्या करे, नहीं कर पाएगा वो इंसान या नहीं कर पाएगी। गुड न्यूज़ चाहती है अपनी ज़िंदगी में, पर कैसे गुड न्यूज़ आए जब तक ये खुद अपने आप से बाहर नहीं निकलेंगे या नहीं निकलेंगी तो कैसे गुड न्यूज़ मिल सकती है। रेस्टलेस मोड पर चली गई हैं अभी आपकी पार्टनर, कहीं ना कहीं वेट वाली एनर्जी है, इंतजार कर रही है कि कुछ करिश्मा हो जाए, कुछ तो ऐसा हो जाए मेरे यूनिवर्स, मेरे डिवाइन। लॉयल आपको लॉयल हार्ट मानती है, ठीक है। हीलिंग, हीलिंग की ज़रूरत है डियर, हीलिंग प्रोसेस की बहुत बहुत ज़रूरत है। तो यहाँ पर मुझे यही दिख रहा है कि हीलिंग तो चाहिए आपके पार्टनर को। ओके डियर, तो ये है पाइल नंबर टू की रीडिंग। आई होप आप लोगों को अच्छी लगी होगी और टॉपिक अच्छा लगा होगा तो डियर आगे बताइएगा। तो हम love marriage और arrange marriage जिन्होंने की है, ठीक है, अगर आपको लाइक अच्छे ज़्यादा मिले तो फिर आपके ऊपर मैं ये वीडियोस बनाऊंगी। दूसरा वीडियो जो मैं आपको यहाँ पर एक टॉपिक बता रही हूँ कि love marriage जिन्होंने की है उनकी लाइफ में क्या चल रहा है और जिनने arrange marriage की है उनकी लाइफ की सिचुएशन क्या चल रही है, क्या love marriage वाले ज़्यादा खुश हैं, क्या arrange marriage वाले जो लोग हैं वो ज़्यादा खुश हैं, उनकी लाइफ में हैप्पीनेस है। तो डियर हम ये भी देखेंगे। ओके डियर, जिन्होंने कर ली है उन लोगों की बात कर रही हूँ, और जो लोग अभी करने के लिए ट्राई कर रहे हैं, आप लोग चाह रहे हैं कि हाँ मेरी love marriage हो जाए, arrange marriage हो जाए, तो ये वीडियो को प्लीज़ लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और डियर फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत thank you. हमारी दुआ है कि आपकी ज़िंदगी में आपका प्यार आ जाए, आपका क्रश आ जाए, जिससे आप प्यार करते हैं वो आपकी ज़िंदगी में बहुत जल्द शामिल हो जाए।